इस वीडियो में पढ़ेंगे हम ba फर्स्ट सेम का एक और चैप्टर जिसका नाम है wounded plants. इसमें भी पॉइंट्स बनाए गए हैं और याद करने में बेहद आसान है। फर्स्ट है the chapter is about insensitive behaviour of man to plants and other aspect of nature. Insensitive का मतलब होता है उदासीन। उदासीन का मतलब हम बिल्कुल ध्यान ही ना दें, किसी के प्रति कोई भी भावना ना रखें, उसको हम उदासीन कहेंगे। बिहेवियर का मतलब होता है व्यवहार। प्लांट्स पौधे, अदर एस्पेक्ट जो दूसरे पहलू हैं किसके, प्रकृति के। दूसरे और कौन रह गए, पेड़ पौधे होते हैं, जीव जंतु होते हैं, एनिमल्स होते हैं, ये सारे। तो ये जो चैप्टर है इसके, इसमें बताया गया है कि जो मानव है, मैन है, आदमी है, उसका व्यवहार प्रकृति और उसके जो दूसरे पहलू हैं उनके प्रति कैसा है, इनसेंसिटिव है, उदासीन है। वो एक मैन को जब कोई पेन होता है, दर्द होता है तो, तो वो महसूस कर लेता है, लेकिन बाकी एनिमल्स को, पेड़ पौधों को या फिर और कोई कीड़े मकोड़े हैं उनको कोई पेन होता है तो वो बिल्कुल कैसा रहता है, उदासीन रहता है, इनसेंसिटिव रहता है, उसको कोई भी पेन फील नहीं होता। We don't know that, हम नहीं जानते कि like human beings, human beings की तरह, मानव की तरह, प्लांट्स पौधे भी ऑल्सो फील पेन, कि वो भी पेन को महसूस करते हैं। पेन होता है दर्द और फील का मतलब होता है महसूस करना। टू प्रूव दिस, इस बात को सिद्ध करने के लिए, क्या सिद्ध करने के लिए कि प्लांट्स को भी पेन, दर्द फील होता है, महसूस होता है, इस बात को प्रूव करने के लिए जेसी बोस जो इसके लेखक हैं, परफॉर्म्ड ए थ्री स्टेज एक्सपेरिमेंट, उन्होंने परफॉर्म किया, दिखाया क्या, एक तीन, तीन स्तर पे, पहले एक एक्सपेरिमेंट किया, फिर सेकंड और फिर थर्ड, इस तरह से तीन स्टेज पर अलग-अलग एक परीक्षण किया, एक एक्सपेरिमेंट किया, किसके ऊपर, पौधों के ऊपर ही, पेड़ों के ऊपर ही। और क्या प्रूव किया, ही प्रूव्ड that, और उन्होंने प्रूव किया, सिद्ध किया, when even a leaf is cut off the plant, कि किसी एक पेड़ से एक पत्ता काट लिया जाता है, all the leaves of the plant, तो बाकी बचे हुए जो पत्ते हैं उस प्लांट के, remain depressed for a long time. Depressed का मतलब होता है उदास रहना, काफ़ी लंबे समय तक जो बचे हुए पत्ते हैं वो उदास रहते हैं। और जो पत्ता काटा गया है उसका तो आपको पता ही है, जिस साइड से वो काटा गया है उसी साइड से उसकी जो डेथ है या फिर जो सूखना है वो शुरू कर देता है धीरे धीरे करके, उसमें जो डेथ है उसकी वो आनी शुरू हो जाती है, यानी वो पत्ता मरना शुरू कर देता है। सो, इसलिए plants also behave like human beings. जो प्लांट्स हैं, पौधे भी, वो किस तरह से व्यवहार करते हैं, बिहेव मीन्स क्या होता है, व्यवहार करना, वो भी व्यवहार करते हैं ह्यूमन बींग्स की तरह, मानव की तरह। एंड एक्सपीरियंस और महसूस करते हैं पेन, दर्द को, डेथ, मौत को, बर्थ, जन्म को, द सेम वे, उसी तरह से जैसे ह्यूमन बींग्स महसूस करते हैं ना दर्द को, डेथ को और किसी का जन्म हो जाए उसको, उसी तरह से जो प्लांट्स हैं वो भी महसूस करते हैं। तो यही तीन पॉइंट्स थे इसमें, आप तीन याद कर लोगे काफ़ी रहेंगे। ये चैप्टर थोड़ा सा टफ पड़ता है, लेकिन इतना याद करोगे तो आपका काम चल जाएगा।